आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अर्शी अंसारी। आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। इससे पहले एक नजर हेडलाइंस पर। कांग्रेस नहीं संभाल पा रही अपनी पार्टी, राज्यसभा चुनाव में क्रॉस वोटिंग पर बोले अनुराग ठाकुर। कांग्रेस को सत्ता में रहने का नैतिक अधिकार नहीं, राज्यपाल से मिलने के बाद बोले नेता प्रतिपक्ष। पीएम मोदी 29 फरवरी को उज्जैन में स्थापित विश्व की पहली वैदिक घड़ी का करेंगे लोकार्पण। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। कांग्रेस नहीं संभाल पा रही अपनी पार्टी, राज्यसभा चुनाव में क्रॉस वोटिंग पर बोले अनुराग ठाकुर। जी हाँ, हिमाचल प्रदेश में सियासी संकट को लेकर केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस की सुक्खू सरकार ने हिमाचल के लोगों से किया वादा पूरा नहीं किया। आज कांग्रेस की हालत ऐसी हो गई है कि उनके विधायक ही उनसे भागते नजर आते हैं। जी हाँ, ऐसी क्या मजबूरी थी कि मात्र 14 महीने में इनके विधायक इनका साथ छोड़ गए। राज्यसभा के चुनाव में गैर हिमाचली को टिकट देना भी एक एक का बड़ा कारण है। अब जिसने अपने परिवार, विधायक और पार्टी नहीं संभाल रही, वही दूसरे पर ठिकरा फोड़ रहे हैं। इनके विधायक खुलकर अपनी सरकार के खिलाफ कई बार बोलते थे, क्या वो भी भाजपा करवा रही थी? बढ़ते अगली खबर की ओर। कांग्रेस को सत्ता में रहने का नैतिक अधिकार नहीं, राज्यपाल से मिलने के बाद बोले नेता प्रतिपक्ष। जी हाँ, हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस सरकार पर संकट के बाद मंडरा रहे हैं। भाजपा विधायक दल के साथ राज्यपाल शिव प्रताप शुक्ला से मुलाकात के गैर और सदन में वित्तीय बजट के लिए मत विभाजन की मांग की। जयराम ठाकुर ने कहा कि राज्यपाल से मिलकर हमने मौजूदा घटनाक्रम की जानकारी दी है। इस सरकार को सत्ता में रहने का नैतिक अधिकार नहीं है। जयराम ठाकुर ने कहा, पिछले कुछ समय से विधानसभा में जो घटनाक्रम चल रहा है उसकी जानकारी हमने राज्यपाल को दी है। राज्यसभा चुनाव में जो परिणाम आया, जो वर्तमान स्थिति है उसे देखते तो कांग्रेस को सत्ता में रहने का अधिकार नहीं है। कांग्रेस हमारी वजन से नहीं, अपनी वजह से संकट में है। जी हाँ, नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने कहा कि हाल ही में हिमाचल प्रदेश में जो घटनाक्रम हुआ है उसकी राजनीतिक दृष्टिकोण से ये कहा जा सकता है कि राज्य सरकार सत्ता में रहने का नैतिक अधिकार खो चुकी है। हमें आशंका है कि वे भाजपा के विधायक को विधानसभा में सस्पेंड कर सकते हैं। कल कांग्रेस के जिन विधायकों ने भाजपा को वोट दिया उन्हें नोटिस जारी हुई है और उन्हें भी विधानसभा में सस्पेंड करने की दिशा में कदम उठाए जा सकते हैं। बढ़ते अगली खबर की ओर।
पीएम मोदी उनतीस फरवरी को उज्जैन में स्थापित विश्व की पहली वैदिक घड़ी का करेंगे लोकार्पण। जी हाँ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उनतीस फरवरी को उज्जैन के जीवाजी वेधशाला परिसर में स्थापित विश्व की पहली वैदिक घड़ी का लोकार्पण वर्चुअल रूप से करेंगे। वे यहाँ छह हजार दो सौ पैंसठ करोड़ के अन्य छह सौ उनासी निर्माण कार्यों का लोकार्पण एवं भूमि पूजन भी करेंगे। मुख्य कार्यक्रम भोपाल के लाल परेड ग्राउंड पर होगा, जिसका लाइव प्रसारण सभी जिला और नागरीय निकाय मुख्यालय पर होगा। मुख्य कार्यक्रम के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव उपस्थित रहेंगे। सबसे खास बात यह है कि प्रस्तावित लोकार्पण एवं भूमि पूजन की सूची में पहली बार एक लाख रुपए तक के सड़क, नाली, शेड निर्माण जैसे अनेक कार्यों को भी शामिल किया गया है। वैदिक घड़ी संजीवनी क्लिनिक का लोकार्पण। जी हाँ, उज्जैन दक्षिण विधानसभा क्षेत्र प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव का विधानसभा क्षेत्र है। यहाँ 127 निर्माण कार्यों का भूमि पूजन और तीन निर्माण कार्य यानी वैदिक घड़ी संजीवनी क्लिनिक, होम्योपैथिक औषधालय भवन का लोकार्पण प्रस्तावित है। यहीं से विक्रम नगर रेलवे स्टेशन के समीप उज्जैन विकास प्राधिकरण के आकार लेने वाली टीडीएस तीन और डीटीएस चार आवासीय योजना का भूमि पूजन भी किया जाएगा। इसी तरह की दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से फिर कराऊंगी आपका रूबरू। तब तक के देखते रहिए एमएनएस न्यूज नेटवर्क मेरे साथ यानी अर्शी अंसारी के साथ। नमस्कार।
ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।